सिर्फ तीन चीज़ों से बनने वाली ये टेस्टी, हेल्दी और घर में आपके सभी सदस्यों को पसंद आने वाली ये बर्फ़ी है। तो ये इस दिवाली पर मैं ये रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ। बहुत ही अच्छी बर्फ़ी बनेगी आपकी। आप मेरा पूरा वीडियो देखिएगा। आपको बर्फ़ी बनाने में जो भी शिकायतें रहती हैं कि बर्फ़ी हार्ड बनी है या एकदम सॉफ्ट हो गई है या बर्फ़ी जम नहीं रही है, वो सारे टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको आगे वीडियो में दूंगी। आपकी बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बर्फ़ी बनेगी। तो इस दिवाली पर आप इस बर्फ़ी को ज़रूर बनाइएगा।
Hello friends, welcome to Abhi Ki kitchen. तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
तो चलिए इस बर्फ़ी को अब मैं बना लेती हूँ। तो इसके लिए मैंने ये कढ़ाई में घी डाल दिया है। घी थोड़ा सा हमारा मेल्ट होगा और गैस को मैंने स्लो रखा हुआ है, तो गैस को आप स्लो ही रहने दें और घी को थोड़ा सा मेल्ट होने दें। करीबन पाँच चम्मच मैंने ये घी लिया था, एकदम शुद्ध घी है। और ये मैं बनाने वाली हूँ बेसन से। जी हाँ, बेसन तो हर घर में रहता है, ये तो आपको पता ही होगा। शायद ही कोई घर ऐसा होगा जिसमें बेसन अवेलेबल नहीं रहता है। तो बेसन से ये बर्फ़ी बनाई है आप, बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनेगी आपकी ये। तो बेसन में ये घी मैंने मिक्स कर दिया है और गैस को बिल्कुल स्लो रखिएगा आप और धीरे धीरे आप इसको अच्छे से रोस्ट करिएगा। बेसन भूनने में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा फ्रेंड्स हमें, क्योंकि जब भी हम बेसन की कोई भी चीज़ बनाते हैं, बेसन के लड्डू, बर्फ़ी, तो उसे स्लो गैस पर ही भूनते हैं। अगर आप तेज़ गैस कर देंगे तो बेसन आपका जल जाएगा। तो इसको स्लो गैस पर ही भूनिएगा और शुरू में थोड़ा एकदम से ज़्यादा घी मत डालिएगा। मुझे अभी घी कम लग रहा है तो मैं इसमें एक चम्मच और डाल दूँगी। तो थोड़ा-थोड़ा करके अगर आपको लगे तो घी और डाल दीजिएगा, एकदम से ज़्यादा घी मत डालिएगा। और ये घी अब इसमें एकदम परफेक्ट है। अब धीरे-धीरे जब आप इसे बेसन को भूनेंगे तो ये घी इसमें अपना काम करना शुरू कर देगा, एकदम मेल्ट होने लगेगा। तो अभी थोड़ी देर में देखिएगा ये बेसन और घी एकदम आपस में मिक्स हो जाएंगे बढ़िया तरीके से। और ये चारों तरफ से आप इस तरीके से स्लो गैस पर भूनते रहिए। ये देखिए कितना बढ़िया इसमें घी ने अपना काम किया है। और जो हमें घी कम लग रहा था, बिल्कुल कम नहीं था हमारा घी। और ये अच्छे से हमारा बेसन भुन रहा है, काफ़ी हद तक इसका कलर चेंज हो गया है। लेकिन अभी मैं इसको थोड़ा सा और भूनूंगी, क्योंकि हल्का गोल्डन ब्राउन करूंगी तभी ये बर्फ़ी अच्छी लगती है, नहीं तो वो खाने में एकदम कच्ची कच्ची सी लगती है। तो घर पर बना रहे हैं हम इसे, तो अच्छे से इसे भूनेंगे। तो अब मैं चाशनी बना लेती हूँ। तो इसके लिए मैंने इस कप से एक कप चीनी ली है और इसका आधा कप मैंने पानी डाल दिया है। और सिर्फ हमें चिपचिपी चाशनी चाहिए, ये ज़रूरी टिप है, आप ध्यान रखिएगा। कोई तार की चाशनी हमें इसके लिए नहीं चाहिए, बस हल्का चिपचिपाहट होनी चाहिए, बस वैसी ही चाशनी हम इसके लिए बनाएंगे।
तो ये बेसन हमारा काफ़ी हद तक भुन गया है और इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। ये बेसन अब हमारा पूरा भुनकर तैयार हो गया है। देखिए कलर कितना चेंज हो गया है, लाइट गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है एकदम इसका। और अब आप इस बिल्कुल अपने हाथ मत रोकिएगा और कंटिन्यू इसे चलाते रहिएगा और गैस को बिल्कुल स्लो रखिएगा, नहीं बेसन आपका जल सकता है। तो चलिए तब तक बर्फ़ी जमा रहे हैं तो उसमें थोड़ी सी तैयारी कर लेते हैं। ये मैंने इसमें बटर पेपर लगा लिया है, ये मेरा केक टिन है तो इसमें मैं बटर पेपर लगा लूँगी और इसे थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लूँगी। अगर आपके पास ये नहीं है कोई बात नहीं है, आप थाली में घी लगा लीजिए, उसमें बना लीजिए, किसी में भी बना सकते हैं। मेरे पास था इसीलिए मैं इसमें बना लेती हूँ। और ये देखिए बेसन भी हमारा एकदम बढ़िया तरीके से भुन गया है, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है इसमें से। और चाशनी भी हमारी बनकर लगभग तैयार ही हो गई है, मैंने गैस पर रख दी थी, तो इसे एक बार चेक कर लेते हैं। तो इस तरीके से आप हाथ से देखिएगा, देखिए इसमें कोई तार नहीं बन रहा है, कोई भी तार पूरा नहीं बन रहा है, सिर्फ हल्का सा चिपचिपाहट सी है। तो इसी तरीके से हमें चाशनी चाहिए। तो चाशनी आप धीरे धीरे डालते रहिए और कंटिन्यू इसे चलाते रहिए, हाथ को आपको बिल्कुल भी नहीं रोकना है इस टाइम पर। तो धीरे धीरे मैंने पूरी चाशनी इसमें डाल दी है। जो आपकी बर्फ़ी हार्ड होती है वो मैं आपको बताती हूँ उसका क्या रीज़न रहता है, क्योंकि आप जो चाशनी होती है वो आपकी तार की बन जाती है। और अगर आपकी तार की चाशनी बनाएंगे, कोई भी एक तार या दो तार की चाशनी अगर आप बना लेंगे तो बर्फ़ी आपकी थोड़ी सी हार्ड रहेगी, वो सॉफ्ट नहीं बनेगी। इसीलिए आपको ये ध्यान रखना है कि हमें पूरे तार की चाशनी नहीं बनानी है, या तो उसमें हल्का सा तार आ रहा हो या हल्की सी चिपचिपाहट बस हो, बस इसी तरीके की हमें इसके लिए चाशनी चाहिए। जो भी हम बर्फ़ी बनाते हैं कभी भी हमें पूरा तार उसमें नहीं लाना है। तो ये देखिए अब ये कंटिन्यू मैं इसे चला रही हूँ, बिल्कुल हाथ को नहीं रोक रही हूँ। थोड़ा सा हाथों की मेहनत है फ्रेंड्स इसमें, बेसन की जो भी हम चीज़ बनाते हैं, लेकिन जो बेसन की चीज़ बनती है, जो भी लड्डू या बर्फ़ी बनते हैं, वो सभी को बेहद पसंद आते हैं। घर में शायद ही कोई होगा जो इस बर्फ़ी या लड्डू को नहीं खाना चाहेगा, लेकिन बनती बहुत ही स्वादिष्ट है। आप दिवाली होली कभी पर कभी भी इसको बनाकर आराम से खा सकते हैं और फटाफट बनकर तैयार हो जाती है। तो ये देखिए हमारा पूरा बेसन कढ़ाई से अलग होने लगा है। ये साइन है हमारा कि आपकी बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बनेगी, जम जाएगी। ये देखिए इस पर भी जम रही है, ये मैं आपको उंगली से दिखा रही हूँ, ये एकदम गोली सी बन रही है। तो आपका जो टेंशन रहता है कि बर्फ़ी जमेगी नहीं जमेगी नहीं, तो बस आप इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं, बर्फ़ी आपकी एकदम परफेक्ट जमेगी। तो इसको मैंने कढ़ाई से पूरा इसमें पलट दिया है।
ये फटाफट से आप, ये जो प्रोसेस है आपको फटाफट करना है, इसमें बिल्कुल भी आपको डिले नहीं करना है। और इसको आप बस इसमें फैला के मैं थोड़ा स्पैचुला से इसे कर दूँगी। अगर स्पैचुला नहीं है आपके पास, कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको। आप स्पून ले लीजिए, स्पून से कर दीजिए, बिल्कुल स्पून से आराम से हो जाएगा। स्पून की बैक साइड से आप इसे कर सकते हैं, या कोई फ्लैट आपके पास करछी वगैरह है आप उससे भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप स्पैचुला से ही करें। तो इस तरीके से मैं इसे फैला दूँगी। थोड़ा सा मोटा फैला रही हूँ, मैंने पूरे में नहीं फैलाया है इसे। और ये देखिए कितना एकदम बढ़िया कलर वलर सब एकदम बढ़िया आया है, एकदम परफेक्ट बर्फ़ी हमारी बनने वाली है। तो ये थोड़े से पिस्ता और मैंने बादाम कुछ काटे हुए थे वो मैं ऊपर इसमें लगा दूँगी। और करीबन आधा घंटे में ही बर्फ़ी ये जम जाएगी, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लेगी क्योंकि अब मौसम भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो आधा पौन घंटे में हमारी ये बर्फ़ी जमकर तैयार हो जाएगी। तो इसमें ड्राई फ्रूट्स जो मैंने काटे थे वो मैंने ऊपर इसमें लगा दिए हैं।
तो ये देखिए अब।
हमारी बर्फ़ी जमकर तैयार है, मैंने एक घंटे बाद इसे देखा है। तो अब मैं इसमें कट का निशान लगा लेती हूँ। इस तरीके से आप कट का निशान लगा लीजिए। ये देखिए आराम से कट रही है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, एकदम सॉफ्ट बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है हमारी। तो आप इस तरीके से इसमें कट लगा लीजिए और जैसी भी शेप आपको पसंद है आप उस हिसाब से काट सकते हैं। तो इस मैंने एक साइड से कट लगा लिया है, अब मैं दूसरी साइड से भी कट लगा लूँगी। तो आपको मार्केट से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, इस टेस्टी सी हेल्दी बर्फ़ी को आप घर पर ही बनाइएगा। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ये बर्फ़ी हमारी देखने में, और घर में सभी को पसंद आती है, बच्चे हों या बड़े हों, बेसन की बर्फ़ी या लड्डू सभी को पसंद आते हैं। बस आपको बनाते समय थोड़ा सा ध्यान रखना है, बेसन को स्लो गैस पर भूनना है और चाशनी आपको एक तार की बिल्कुल नहीं बनानी है। बस हल्का सा तार उसमें या आए या फिर आपको ज़रा सा चिपचिपाहट महसूस हो, बस तभी आपको चाशनी को उसमें डालना है। और लास्ट में जो जमाने की मैंने आपको टिप दी थी कि बस कढ़ाई से जैसे ही आपका बेसन छूट रहा है तो आप उसी टाइम पर इसे जमाने के लिए रख दीजिए, आपकी बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बनेगी। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है फ्रेंड्स तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, वरना आपके सब्सक्राइब करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। मैं जो भी वीडियो बनाऊंगी उसका नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंच पाएगा। तो happy Diwali friends, thank you for watching.